नमस्कार, मैं नाजमिन खान, आप देख रहे हैं SPN9news। आपको बता दें, महाराष्ट्र में मंत्रिमंडल का विस्तार हो चुका है, सभी को सभी विभागों का बंटवारा कर दिया गया है। और ऐसे में आपको बता दें कि जहां कांग्रेस शिवसेना के गठबंधन से बनकर आई है, शिवसेना एनसीपी और कांग्रेस गठबंधन कर कर महाराष्ट्र में सरकार बनी है। अब ऐसे में कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी खफा चलती हुई दिखाई दे रही है। अभी एक खबर ये थी कि कांग्रेस पार्टी में से एक विधायक ने इस्तीफा दे दिया है। अब आपको बता दें, विभागों का बंटवारा हो चुका है और कांग्रेस के पास किसानों से जुड़ा कोई विभाग अभी तक उन्हें नहीं दिया गया है। आपको बता दें, कृषि, सिंचाई, ग्रामीण विकास, सहकारी, ये कोई भी विभाग उन्हें नहीं दिया गया है जो गांव से नाता रखता हो या गांव से जुड़ा हो या किसानों से जुड़ा हुआ हो। दरअसल ये विभाग सिर्फ शिवसेना ने अपने पास रखा है, uddhav thackeray ने अपने पास इस विभाग को रखा है, क्योंकि वो बखूबी से जानते हैं कि किसानों की समस्याओं को लेकर और किसान के मुद्दे को लेकर चलकर वो आगे भी राजनीति कर सकते हैं और आगे भी लंबे समय तक वो टिके रह, रह सकते हैं। इसलिए उन्होंने कांग्रेस के पास इस विभाग को ना देने से इनकार कर दिया और खुद अपने पास इस विभाग को उन्होंने रख लिया। दरअसल आपको ये भी बता दें कि ज़्यादातर ग्रामीण इलाकों से और ग्रामीण मुद्दों को लेकर कांग्रेस पार्टी के विधायक जो हैं वो सबसे ज़्यादा ग्रामीण इलाकों की तरफ से जीते गए हैं। और अब ऐसे में शिवसेना की तरफ से ये कहा जा रहा है कि उन्होंने किसानों से जुड़ा कोई भी विभाग कांग्रेस पार्टी को नहीं दिया है। जहां पहले से ही ये खबरें आ रही हैं कि सभी पार्टियां uddhav thackeray से नाराज चल रही हैं, खफा है कहीं ना कहीं विभागों के बंटवारे में कहीं ना कहीं जो धांधली हुई है, जिसको लेकर सब विधायक ये सोच रहे थे कि उनके पास वो विधा वो पद होना चाहिए था, वो पद उनको हासिल करना चाहिए था, वो विभाग मिलना चाहिए था, तो उसी को देखते हुए कहीं ना कहीं नाराजगी सभी पार्टियों में चल रही है। कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दिया जा रहा है, नाराजगी uddhav thackeray से है, लेकिन कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि उनकी बात नहीं मानी जा रही है, ना उनकी बात को समझा जा रहा है। अब ऐसे में कांग्रेस को किसानों का आ, कोई विभाग ना देना एक तरह से परेशानी खड़ा करता हुआ नजर आ रहा है इस गठबंधन पर। कहीं ये गठबंधन पर ये दरार ना आ जाए, कहीं ये गठबंधन टूटता हुआ साबित ना हो। जिस तरीके से यहाँ पर ये देखा जा रहा है कि किसानों का कोई भी विभाग नहीं दिया गया और खुद अपने पास रख लिया, तो ऐसे में कहीं ना कहीं इस गठबंधन पर कहीं असर ना पड़े, क्योंकि जहां नाराजगी पहले से देखी जा रही है, अगर ये नाराजगी बढ़ती और देखी गई तो इस गठबंधन पर दरार आ सकती है और शिवसेना को इसका बड़ा भुगतान करना पड़ सकता है और भारी चूक से गुजरना पड़ सकता है uddhav thackeray को। अब देखना होगा कि आने वाले दिनों में क्या ये नाराजगी ऐसी ही चलती रहेगी, क्या गठबंधन पर कोई असर पड़ेगा। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और देखते रहें SPN9news।